नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, टिकटॉक और कई सारी और चाइनीज ऐप्स आपको मालूम होगा भारत सरकार बैन कर चुकी है। कुल मिला के 59 ऐप्स के ऊपर बैन लगाया गया था। लगभग 10 से 12 दिन हो के हो चुके हैं इस डेवलपमेंट को। अब टिकटॉक पूरी कोशिश में है कि किस तरीके से वो बाउंस बैक करे, किस तरीके से वो वापस से इंडिया में एंट्री ले सके। इसी कोशिश में उन्होंने एक कदम उठाने की बात की है। टिकटॉक की जो पेरेंट कंपनी है यानी कि ByteDance, ये कोशिश कर रही है कि अपने हेडक्वार्टर्स को अब China से बाहर निकाल ले। इसके हेडक्वार्टर्स China के बीजिंग में है और ये अब कोशिश कर रही है कि अपनी एसोसिएशन China के साथ कम कर दे या फिर उस एसोसिएशन को China के साथ ख़त्म कर दे, सो that जो भी यहाँ पर इसको नुकसान हुआ है इसको लेकर ये वापस इंडिया में एंट्री कर सके। आइए जानते हैं इस पूरी स्टोरी को मेरे साथ, but before that do not forget to subscribe to our channel StudyIQ Education और बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें। ऑल राइट, इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए मेरे टेलीग्राम चैनल पर जा सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। Right, so as you can see, India bans TikTok and 58 Chinese apps. बहुत ज़्यादा ये न्यूज़ चली थी और उस टाइम पर कई सारी चीज़ें उथल पुथल हो, हो चुकी थी। कई सारी ऐप्स यूसी ब्राउज़र से लेकर के शेयर इट जैसी ऐप्स और कई सारी और ऐप्स, वीडियो मेकिंग वाली ऐप्स जो हैं बैन कर दी गई थी। India bans nearly 60 Chinese apps including TikTok and WeChat, जिसमें कि हमारे जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है उन्होंने एक ट्विटर के थ्रू ट्वीट किया था कि डेटा सिक्योरिटी और प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करने के लिए ये कदम हमने लिया है। ठीक है, इसके बाद अगर हम अंदाज़ा लगाएं टिकटॉक को कितना नुकसान हुआ इस इंडिया बैन की वजह से, तो TikTok expects over six billion dollar loss after India's ban on the app. ये टिकटॉक की खुद की एक रिपोर्ट थी जिसमें टिकटॉक ने इस चीज़ को एडमिट किया कि हमें कुल मिला के सिक्स बिलियन डॉलर का लॉस हुआ है और टिकटॉक ने यह भी कहा था कि हमें डेली बेसिस पर साढ़े तीन करोड़ रुपए का लॉस हो रहा है जब से टिकटॉक की ऐप बैन हुई है भारत में। The six billion amount is most likely more than the combined losses for all other Chinese apps. यानी कि अगर हम बाकी सभी चाइनीज ऐप्स का मिला भी लें, 58 चाइनीज ऐप्स को मिला भी लें, तब भी जो सिक्स बिलियन डॉलर का यहाँ पे लॉस है अकेले टिकटॉक का, ये उसके साथ मैच नहीं कर पाएगा। अगर हम इसके यूज़र बेस की बात करें जो कि टिकटॉक को यहाँ पर गंवाना पड़ा है, टिकटॉक इंडिया में ध्यान से सुनिएगा 611 मिलियन टाइम्स केवल 2020 के पहले क्वार्टर में डाउनलोड हो चुकी थी। जनवरी से लेकर मार्च तक, पहले महीने से लेकर तीसरे महीने तक 611 मिलियन बार टिकटॉक डाउनलोड हो चुकी थी, equating to 30.3% of its total downloads world wide. यानी कि एक तिहाई डाउनलोड्स केवल और केवल इंडिया में तीन महीने के अंदर हो चुके थे। और ये जो नंबर है 611 मिलियन का, पिछले पूरे साल के नंबर से डबल है। यानी कि जितना 2019 में नहीं हुआ था उससे दो गुना केवल तीन महीने में हो चुका था टिकटॉक का डाउनलोड। ये डेटा था और आप अंदाज़ा लगा सकते हैं टिकटॉक को कितना नुकसान झेलना पड़ा होगा इस पूरे ऐप की बैन की वजह से। अब जहां पर यह कहानी शुरू हुई थी वहीं पर यह कहानी और आगे बढ़ते हुए टिकटॉक को एक और बड़ा झटका लगा जब यूनाइटेड स्टेट्स के secretary of state Mike Pompeo ने ये अनाउंसमेंट की कि हम भी कोशिश कर रहे हैं कि हम टिकटॉक को बैन करें और कुछ और चाइनीज़ सोशल मीडिया ऐप्स को बैन करें। तो झटके पे झटका जब लगा टिकटॉक को, और यहाँ पर क्या हुआ कि जैसे जैसे टिकटॉक अपनी मार्केट को लूज़ कर रहा था, इंडिया में भी एंटी China सेंटिमेंट काफ़ी बढ़ चुका था। इसी सेंटिमेंट को इस्तेमाल करते हुए कई सारी और ऐप्स हैं जिन्होंने अपनी जगह बनानी शुरू कर दी थी। इसमें प्रमुख तौर पे आती है रोपोसो, फिर आती है शेयर चैट। रोपोसो एक सिंगापुर कंपनी की ऐप है और शेयर चैट हमारी बैंगलोर में ही एक कंपनी है जिसने शेयर चैट ऐप को बनाया है। ये जब से जून 29 को जब ये फैसला आया था तब से लेकर जुलाई 8 तक शेयर चैट के जो ऐप डाउनलोड्स हैं वो 257% बढ़ चुके हैं और रोपोसो के ऐप डाउनलोड्स 87% बढ़ चुके हैं, यानी कि फिनोमिनल ग्रोथ रेट देखने को मिला है हमें इन दोनों ऐप्स में, which are Roposo and ShareChat. इस पूरी चीज़ का नुमाइना करते हुए टिकटॉक को लगा कि अब हमें कोई स्टेप्स लेने की आवश्यकता है। 10 जुलाई को टिकटॉक के headquarter से ये न्यूज़ सामने आती है कि ByteDance may move TikTok headquarters out of China as India has banned the app. तो ये पूरी चीज़ क्या है, सबसे पहले ByteDance के बारे में थोड़ा सा मैं आपको आइडिया दे दूं। ByteDance बेसिकली एक चाइनीज़ एमएनसी है, China की ही एमएनसी है। इसका, इसका मुख्यालय बीजिंग में लोकेटेड है। कब बनाई गई थी? 2012 में बनाई गई थी। आज अगर आप इसकी वैल्यूएशन की बात करें तो 100 यूएस बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा की वैल्यूएशन है इसकी। और इसका टिकटॉक एक प्रोडक्ट है और कई सारे और प्रोडक्ट्स ये बनाता है। ByteDance is the developer of the video sharing social networking service जिसका नाम है टिकटॉक। इसने कई सारे और ऐप्स को एक्वायर करके टिकटॉक में क्लब इन कर दिया है। और we go video जो कि उन्हीं 59 ऐप्स जो कि बैन की गई थी उसी में we go video नाम की भी एक ऐप आती है जो कि काफ़ी सिमिलर तरीके से काम करती है लाइक टिकटॉक। तो ये कई सारी ऐप्स जो कि ByteDance के द्वारा यहाँ पर बनाई गई थी जिनको बैन कर दिया गया है। इसी चीज़ का अब भरपान करने के लिए यहाँ पे कोशिश की जा रही है कि ByteDance अपने headquarter को यहाँ से बाहर निकाल ले। So Chinese internet giant ByteDance is considering कि वो अपने पॉपुलर शॉर्ट वीडियो ऐप का जो पूरा का पूरा कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर है उसको चेंज करें। At the same time they are also thinking of creating a new management board for TikTok and they are also considering कि हम इसके headquarter को China से बाहर ले जाएं सो that हम अपने ऑपरेशंस को जितना हो सके China से दूर कर सकें। अगर वो ऐसा करते हैं then the possibility of TikTok coming back to India increases much more, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि इवन दो यहाँ पर जो रीज़न दिया गया था वो डेटा सिक्योरिटी और प्राइवेसी का दिया गया था, लेकिन इसमें कहीं ना कहीं प्रॉब्लम ये भी थी कि जो बॉर्डर पे स्टैंड ऑफ चल रहा था उसको लेकर एक जवाब देना काफ़ी इंपॉर्टेंट था, जहाँ पर 59 ऐप्स को बैन करने का जो डिसीजन था वो कहीं ना कहीं उस चीज़ को लेकर भी लिया गया था। यहीं पर टिकटॉक ने आगे कहा है कि we remain fully committed to protecting our users privacy और जैसे जैसे हम इस प्लेटफॉर्म को बिल्ड कर रहे हैं तो हमारा बेसिकली मकसद यही था कि हम क्रिएटिविटी को इंस्पायर करें और दुनिया भर में जॉय लेकर आएँ। यहाँ पर उन्होंने ये भी कहा है कि जो भी हम आगे, जैसे भी हम आगे बढ़ेंगे, it will be in the best interest of its users, its employees, artist, creators, partners and policy makers, यानी कि हम सभी के सभी स्टेक होल्डर्स का यहाँ पे ध्यान रख रहे हैं। ये टिकटॉक ने यहाँ पर एश्योरेंस दी है। ये पहला कदम है जो कि टिकटॉक ने लिया है in order to come back to India, जहां पे उसने एक मेजर मार्केट शेयर को लूज कर दिया है। एक और कदम जो कि टिकटॉक ने यहां पर लिया है, देखिए जब ऐप्स को बैन किया गया था, उन ऐप्स को बैन करने के एक या दो दिन के बाद क्या हुआ, भारत की ministry, union ministry of electronics and information technology ने उन सभी कंपनीज को, 59 चाइनीज ऐप्स को नोटिस भेजा था, जिसमें कि 79 क्वेश्चंस इंक्लूड किए गए थे। उन्होंने ये कहा था कि अगर आप तीन हफ्ते के अंदर अंदर इस इन क्वेश्चंस का जवाब नहीं देंगे तो हो सकता है कि आपको परमानेंटली बैन कर दिया जाएगा अक्रॉस इंडिया। यहाँ पर if these banned apps do not respond by July 22, the ban imposed on them would become permanent. उसमें से एक क्वेश्चन का जवाब देते हुए टिकटॉक ने जवाब दिया है कि टिकटॉक के ऊपर जो आरोप लगाया जा रहा था कि टिकटॉक अपने यूजर डेटा को चाइनीज गवर्नमेंट के साथ शेयर करता है, टिकटॉक ने कहा the app has repeatedly denied receiving Chinese government request, कि ना तो हमें आज तक चाइनीज गवर्नमेंट की कोई रिक्वेस्ट आई है, और उन्होंने ये भी कहा कि इन केस अगर रिक्वेस्ट आती है तब भी हम उसका जवाब नहीं देंगे। तो खैर अभी बाकी सवालों का जवाब आना बाकी है और जब तक वो नहीं आता तब तक वी कैनॉट बी श्योर कि टिकटॉक का फ्यूचर अभी क्या होने वाला है। So very interesting developments happening with respect to TikTok. जैसे जैसे डेवलपमेंट्स और आती जाएंगी हम आपको अपडेट करते जाएंगे। इसी के साथ आपसे विदा लेता हूँ। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.